नमस्कार, LIVE 24 में आपका स्वागत है और मैं हूं चंदन झा। आज हमारे साथ जो हमारे मेहमान हैं वो सं-, श्री संजय सिंह जी हैं, जो राज्यसभा से सांसद हैं और आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता भी हैं। आम आदमी पार्टी में एक बड़े पद को सुशोभित कर रहे हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे
नमस्कार आपके दर्शकों को।
कार्यक्रम। सर, अभी चुनाव का वक्त है, पूरे देश में जो राष्ट्रीय यज्ञ हो रहा है, हम लोग इसे राष्ट्रीय यज्ञ कहते हैं, चूँकि फील्ड में घूमते हैं, अलग-अलग लोग अलग-अलग शब्दों से इसका बखान करते हैं। अच्छा, एक कहावत है, बंद मुट्ठी लाख की खुल गई तो खाक की। क्या जब स्याही एक बार लग जाती है उसके बाद राजनेता अपनी पब्लिक से पीछा क्यों छुड़ाने लगते हैं?
देखिए, पहली बात तो मैं इसको लोकतंत्र का महापर्व कहूंगा, क्योंकि हिंदुस्तान दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, जहां डेमोक्रेटिक तरीके से जनता अपना वोट देकर अपना प्रतिनिधि चुनती है और सरकार में अपने प्रतिनिधियों को भेजती है और उनसे अपेक्षा करती है कि वो उनके लिए काम करें। लेकिन दुर्भाग्य से सत्तर सालों में जो भी सरकारें आईं, जो अपेक्षा थी जनता की उनसे, उसको उन्होंने पूरा नहीं किया। इसमें दोनों का दोष है। मैं अगर कहूं कि एक तरफा सिर्फ राजनेता इसके लिए दोषी हैं तो वो भी ठीक नहीं होगा, और मैं ये कहूं कि जनता सिर्फ इसके लिए दोषी है तो वो भी ठीक नहीं होगा। धीरे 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 राजनीति में मूल्यों का गिरावट आई, नैतिकता की गिरावट आई, अपराधीकरण बढ़ा, भ्रष्टाचार बढ़ा, धन बल बढ़ा, बाहुबल बढ़ा, लेकिन ये एक दिन में नहीं हुआ। राजनीति को बिगड़ने में और पूरी व्यवस्था बिगड़ने में एक लंबा समय लगा। अब आज क्या है, नेता को ये लगता है जब पांच साल काम करो ना करो, चुनाव के समय में जाति और धर्म का कार्ड खेल दो, कभी मंदिर के नाम पे, कभी मस्जिद के नाम पे, कभी हिंदू के नाम पे, कभी मुसलमान के नाम पे, कभी दलित के नाम पे, कभी पिछड़ा के नाम पे, कभी अगड़ा के नाम पे, तो कोई ना कोई आप जुमला एक छोड़ दीजिए और उसी पे चुनाव जीत जाइए। तो चुनाव मुद्दों पर नहीं होते हिंदुस्तान में, जो सबसे ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण है। पांच साल का लेखा जोखा राजनेताओं से और सरकारों से नहीं पूछा जाता। उनसे नहीं पूछा जाता कि आपने पंद्रह लाख पर क्या किया, दो करोड़ सरकारी नौकरियों पर क्या किया, किसान को फसल का डेढ़ गुना दाम देने पर क्या किया, आपने महिलाओं को सुरक्षा के लिए क्या किया, आपने टैक्स कम करने के लिए क्या किया, महंगाई कम करने के लिए क्या क्या किया, नोटबंदी क्यों की, जीएसटी क्यों लागू की। ये जो बुनियादी सवाल हैं लोगों के, वो पूछे नहीं जाते। तो राजनेता को भी लगता है ठीक है काम करो ना करो, चुनाव में तो जो मन में आए, कभी लव जिहाद, कभी गाय, कभी हिंदू, कभी मुसलमान, कभी अगड़ा, कभी पिछड़ा, छेड़ के अपना चुनाव जीत जाओ। तो इसलिए जनता जो अपना वोट देती है, उसके बाद पांच साल तक जो नेता मुंह मोड़ लेता है उसको डर नहीं होता जनता से।
मतलब बिल्कुल बिल्कुल सर,
उसको डर इस बात का नहीं होता कि चुनाव जब आएगा तो लोग हमसे सवाल पूछेंगे कि हमने जो वादा किया था उसको पूरा क्यों नहीं किया। तो वो बिंदास होके खुलेआम अपना घूमता है, भ्रष्टाचार करता है, चुनाव में कुछ पैसे भी खर्चा कर देता है, दारू और दारू और शराब और पैसे बांट देता है।
कुछ नहीं, बहुत सारे बहुत सारे।
तो इसके लिए तो जिम्मेदार कहीं ना कहीं जनता भी है। अगर जनता ये तय कर ले कि भाई हम चुनाव महँगा नहीं होने देंगे, किसी से हम पैसे नहीं लेंगे, किसी से को भी शराब बांटने नहीं देंगे, अगर जनता ये तय कर ले कि भाई जो काम करेगा हम उसको वोट देंगे, ईमानदारी के आधार पर वोट देंगे, तो मुझे नहीं लगता कि किसी नेता की हिम्मत होगी कि वो पाँच साल वोट लेके और अपने घर में बैठा रहे। उसको काम करना पड़ेगा, उसकी जवाबदेही है जनता के प्रति।
बड़ा बेबाकी से आपने इसका जवाब दिया और सुनना पड़ेगा हर राजनेता को कि आखिर पाँच साल के बाद आप वापस आते हैं और वापस उसके बाद पाँच साल के लिए आप मतलब गायब से हो जाते हैं। मिस्टर इंडिया की घड़ी आप लगाते हैं और गायब हो जाते हैं और लाल रोशनी में भी आप दिखलाई नहीं देते। क्यों, सही है ना सर?
बिल्कुल बिल्कुल नहीं दिखलाई देंगे।
लाल लाल रोशनी में भी दिखलाई नहीं देंगे।
क्यों नहीं दिखलाई देंगे? क्योंकि उनको मालूम है कि हमको चुनाव कैसे जीतना है, उनका चुनाव जीतने का फार्मूला मालूम है। लेकिन जो लोग जाति और धर्म के चक्कर में फंसते हैं, मैं आपके टीवी चैनल के माध्यम से अनुरोध करूँगा कि वोट अपने मुद्दों पर दीजिए। अगर हमने काम किया है तो हमको वोट दीजिए, काम नहीं किया है तो हमको बिल्कुल वोट मत दीजिए।
ठीक है, ठीक है सर।
ये ये सोच होनी चाहिए।
एक सवाल ये है कि 2014 में आपने पूरे देश भर में अपने कैंडिडेट खड़े किए थे लोकसभा चुनाव में, इस बार का क्या पोजीशन रहा?
देखिए, पिछली बार हम लोगों ने 430 सीटों पे चुनाव में कैंडिडेट खड़ा किया था, लेकिन आपसे कहने में कोई संकोच नहीं है, ज़्यादातर कैंडिडेट्स की हमारे जमानतें जब्त हुई और जनता ने ये बताने का काम किया कि भाई जितनी चादर है उतना पैर फैलाओ। इसलिए हम लोगों ने दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, कुछ चुनिंदा राज्यों में अपने आप को सीमित किया। उत्तर प्रदेश में लोकल बॉडी के चुनाव लड़े, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में हम लोगों ने चुनाव लड़ने की शुरुआत की वहाँ पे। तो धीरे धीरे अपनी पार्टी का विस्तार कर रहे हैं, धीरे धीरे अपना संगठन बढ़ा रहे हैं। बिहार में और यूपी में इस बार कुछ सीटों पे हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं। पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में लगभग सारी सीटों पे चुनाव लड़ रहे हैं। तो इस बार जहाँ जितनी हमारी ताकत है, क्षमता है, जितने हमारे संगठन की शक्ति है, उसको देखते हुए हम चुनाव लड़ रहे हैं।
अच्छा सर, ये बताइए कि पिछले बार 2014 में जब केजरीवाल जी, जो भी दिल्ली के सीएम भी हैं और आम आदमी पार्टी के सुप्रीमो भी हैं, ठीक है, वो जब modi जी के सामने वाराणसी में खड़े हुए थे, modi जी को पाँच लाख अस्सी हज़ार या इक्यासी हज़ार के आसपास वोट आया था और केजरीवाल जी को दो लाख नौ हज़ार के आसपास वोट आया था, लगभग फोर्टी परसेंट के आसपास। तो ये तो उस modi लहर में जब वो इतना वोट लाए हैं, दो लाख नौ हज़ार vote I think forty percent है, अब तो modi लहर तो उतनी दिख नहीं रही है।
नहीं, मुझे लगता है कि अगर मजबूती से गठबंधन अपना कैंडिडेट खड़ा करता है वाराणसी में तो नरेंद्र modi जी के लिए मुसीबत हो सकती है। और वहाँ पर मुझे जो जानकारी मिली है कि तमिलनाडु के वो पीड़ित किसान जिनको इस सरकार ने पेशाब पीने के लिए मजबूर किया, पीएमओ के सामने पेशाब पी के प्रदर्शन किया था, वो 111 किसान नरेंद्र modi जी के खिलाफ चुनाव लड़ने जा रहे हैं। बीएसएफ के वो जवान जिनको modi जी ने पीड़ित किया, तेज बहादुर यादव जिनको बर्खास्त कर दिया गया इस बात के लिए कि उन्होंने सेना के अंदर अर्धसैनिक बलों को जो खाना दिया जा रहा था उसकी शिकायत की और उसके बारे में लिखा या एक वीडियो बना के वायरल किया, तो उसको लेके उनको निकाल दिया गया। यानी उनकी शिकायतों पे कोई कार्रवाई नहीं हुई। जो खाने की स्थिति थी, जो जो एक जो खाने ऐसा खाना दिया जाता था जो जानवरों को भी नहीं दिया जाता, वो खाना ठीक किया जाए, उस पर कार्रवाई करने के बजाय उसी व्यक्ति को निकाल दिया। जबकि मुरली मनोहर जोशी जी की कमेटी ने तेज बहादुर यादव की सारी शिकायतों को ठीक पाया था। तो मुझे लगता है कि वो भी चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि modi जी के लिए इस बार राह बहुत आसान नहीं होगी और उनको चुनाव में आ, सामना करना पड़ेगा मुश्किलों का, बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि पांच साल सिर्फ उन्होंने जुमला दिया इस देश को, कुछ नहीं दिया सिर्फ जुमलों के सिवाय, सिर्फ लोगों को छलने के सिवाय।
मतलब मुश्किल हो सकता है, काफी मुश्किल। अच्छा,
और हर बार चुनाव में नकली मुद्दा लेके आ जाते हैं, असली मुद्दों पे बात नहीं करते, जनता की बुनियादी सवालों पे बात नहीं करते, हिंदू पे, मुसलमान पे। चुनाव में आप देखिए वो सेना का इस्तेमाल कर रहे हैं। योगी जी कह रहे हैं भारतीय सेना नरेंद्र modi की सेना है। आप कल्पना कर सकते हैं किस स्तर पे चुनाव को, चुनाव आयोग के प्रतिबंध के बावजूद जिस व्यक्ति को सबसे ज्यादा चुनाव आयोग की बातों को मानना चाहिए, देश का प्रधानमंत्री खुलेआम पुलवामा के लिए वोट मांग रहा है, बालाकोट के लिए वोट मांग रहा है। तो मैं तो कहूंगा आपके टीवी चैनल के माध्यम से कि modi जी, अगर वास्तव में आपको जवानों के नाम पर वोट चाहिए तो पुलवामा में हमारे 44 जवान शहीद हुए हैं, उनके परिवारों को टिकट दे दीजिए।
मतलब हमारे हमारे हम
हम उनके हम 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 उनके उनके परिवारों के लोगों को वोट दे देंगे।
हमारे टीवी चैनल के माध्यम से संजय सिंह जी का ये कहना है कि अगर modi जी अपने आप को राष्ट्रभक्ति के बहुत बड़े पुरोधा समझते हैं, देशभक्ति के पुरोधा समझते हैं, तो पुलवामा में जो शहीद हुए हैं हमारे जवान, उनके परिवार वालों को आप लोकसभा का टिकट जरूर दें। अगर नहीं दे सकते तो विधानसभा का तो देना ही चाहिए सर।
अरे आपने शहीद का दर्जा तो दिया नहीं।
हाँ सही बात है।
आप पूरे देश में पुलवामा के शहीदों के नाम पर वोट मांग रहे हैं modi जी। मैंने पत्र लिखा प्रधानमंत्री जी को, उसकी कॉपी मैं आपको दे दूंगा, लेकिन उनको शहीद का दर्जा नहीं दिया गया है आज तक। तो जो हमारे अर्धसैनिक बल के जवान, बीएसएफ के, आईटीबीपी के, जो हमारे सीआरपीएफ के जवान शहीद होते हैं, तो उनको सिर्फ जुबानी तौर पे हम शहीद कहेंगे, वोट मांगने के लिए शहीद कहेंगे सिर्फ, और उनको शहीद का दर्जा नहीं देंगे, इसलिए कि उनको शहीद का दर्जा देने के बाद कुछ सरकारी सुविधाएं देनी पड़ेंगी। हम एक करोड़ की सम्मान राशि उनके परिवार को नहीं देंगे, हम एयर लिफ्टिंग उनकी नहीं कराएंगे, आ,
हालाँकि एयरलिफ्टिंग के लिए अब तो सरकार मान गई, अब दे भी रही है। अब अब घटना के बाद, घटना के बाद।
अब तक क्यों नहीं दिया? अब तक क्यों नहीं दिया? जब आईजी जोन जम्मू ने चिट्ठी लिखी थी कि भाई जवानों की एयरलिफ्टिंग कराई जाए, जम्मू से श्रीनगर उनको एयरलिफ्ट करा के भेजा जाए, क्यों नहीं कराई गई? नेता मंत्री के लिए हवाई जहाज़ उपलब्ध है जो माइनस पचास डिग्री टेम्परेचर और पचास प्लस पचास डिग्री टेम्परेचर में जो हमारी रक्षा कर रहे हैं सीमाओं पे, जैसलमेर से लेकर सियाचिन तक, उन जवानों को एयरलिफ्टिंग क्यों नहीं कराई गई? क्या गलती है, क्या गुनाह है उनका? तो इसलिए बातें बड़ी बड़ी करने से कुछ नहीं होगा। आप सेना के जवानों को पेंशन तो देते नहीं है। आप बताइए, जो 2004 में bjp की सरकार ने सीआरपीएफ, बीएसएफ जितने भी अर्धसैनिक बल थे उनकी पेंशन खत्म कर दी। ये क्या बात है भाई? आज जो जवान शहीद हुए हैं उनके उनकी पेंशन नहीं है। तो ये सिर्फ कहने से, रोने से, उनके नाम पे वोट मांगने से काम नहीं चलेगा।
देशभक्ति इसको नहीं कह सकते, ज़बरदस्ती का जुमला ही कहिए, ढोंग है।
ये ढोंग है, ये ड्रामा है। मैं तो कहता हूँ हिंदुस्तान का अब तक का सत्तर सालों में सबसे बड़ा बहरूपिया प्रधानमंत्री हम लोगों को मिला है, नरेंद्र modi जी के तौर पे। इतना बड़ा बहरूपिया प्रधानमंत्री आज तक नहीं मिला। कब क्या बोलते हैं, क्या कहते हैं, कुछ समझ में नहीं आता।
अच्छा काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि आपकी पार्टी के भी, विपक्ष के भी, दूसरे पार्टी के दलों के लोग कि लोकतंत्र खतरे में, इस पे क्या कहेंगे? है क्या?
लोकतंत्र खतरे में है, खाली दलों के लोग थोड़ी बोल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के चार प्रतिष्ठित जजों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा, डेमोक्रेसी is in danger, लोकतंत्र खतरे में है। हिंदुस्तान की आजादी के बाद पहली ऐसी घटना हुई है कि सर्वोच्च न्यायालय के चार प्रतिष्ठित जजों ने बाहर निकलकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा लोकतंत्र खतरे में है। और ये क्यों कह रहे हैं? इसलिए कि गाय के नाम पर इंसान का कत्ल करने वाले लोगों को माला पहनाकर सरकार का मंत्री सम्मानित करता है और उसको अभी तक मंत्री पद पर रखा गया है। इसलिए कहा जाता है कि कठुआ के अंदर आठ साल की बच्ची का बलात्कार होता है तो बलात्कारियों के समर्थन में तीन-तीन मंत्री रैली करने के लिए जाते हैं। इसलिए कहा जा रहा है कि एक लाख का खुलेआम मर्डर कर दिया गया, पहलू खान को मार दिया गया, सुबोध सिंह को मार दिया गया, गौरी लंकेश को मार दिया गया। और गौरी लंकेश को मारने के बाद उनकी, उनके कत्ल पर, उनकी हत्या पर जो लोग भद्दे कमेंट करते हैं उनको हमारे प्रधानमंत्री फॉलो करते हैं। और मीडिया, आप लोगों ने बहुत सवाल उठाया कि प्रधानमंत्री क्यों उनको फॉलो करते हैं। आज तक हमारे प्रधानमंत्री जी ने उनको अनफॉलो नहीं किया। इसका मतलब महिलाओं को मरने के बाद गाली दो, प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं हम तुम्हारे साथ हैं। यह है देश के प्रधानमंत्री की सोच।
अच्छा लोकतंत्र अभी खतरे में है। 75 में 22 महीने का इमरजेंसी लगा था, ठीक?
वो भी, वो भी गलत था।
खतरे में हो गया था, पूरे वैनिश कर दिया गया।
नहीं, मैं तो कह रहा हूँ कि इमरजेंसी को किसी भी तरह से जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। उसके लिए congress पूरी तरह से जिम्मेदार है, दोषी है, उसको कोई भी जस्टिफाई नहीं कर सकता।
उस समय जिस तरह से विपक्ष के लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डाला गया, सरकारों को बर्खास्त किया गया, नेताओं का उत्पीड़न किया गया, तो मुझे नहीं लगता कि इसको कोई भी समझदार आदमी जस्टिफाई करेगा। तो congress ने जो अपराध, congress ने जो अपराध और गुनाह किया है उसकी सजा जनता ने उसको दिया, चौवालीस सीट पे पहुँचा दिया congress को।
तभी सतहत्तर में जनता जनता पार्टी की सरकार बनी। अच्छा सर ये बताइए, आपने बोला चौवालीस सीट पे पहुँचा दिया, अब गठबंधन की बात की जा रही है, केजरीवाल साहब भी लगे हुए गठबंधन हो जाए, कौन सी ताकत है congress की तरफ से जो आप लोगों को गठबंधन होने नहीं दे रहा है? क्योंकि गठबंधन होना जरूरी है।
देखिए, जहाँ तक हमारी आम आदमी पार्टी का प्रश्न है, हम सातों सीटों पे अपने उम्मीदवार खड़े कर चुके हैं और हम सातों सीटों पे चुनाव मजबूती से लड़ रहे हैं और जीतेंगे, bjp को हम रोकेंगे। सवाल यह है कि समय काल परिस्थिति के हिसाब से कई बार आपको राजनीति में निर्णय लेना होता है। दिल्ली में जब हमारी 28 सीटें आई, हमारे पास दो रास्ते थे, या तो हम सरकार नहीं बनाते या सरकार बना के हमने उनचास दिनों में वो काम करके दिखाया जो आज तक लोग उदाहरण देते हैं। और उस सरकार बनाने में congress पार्टी के आठ एमएलए ने हम लोगों को सपोर्ट किया, समर्थन किया। हमने कुछ शर्तें रखी। हिंदुस्तान में पहली बार हुआ कि हमारी शर्तों पर समर्थन लिया गया, नहीं तो आमतौर पे पैसे और मंत्री पद दे के समर्थन लिया जाता है। हमने वो काम नहीं किया, हमने समर्थन congress ने दिया, फिर हमने उनचास दिन काम करके दिखाया। फिर वो काम उन लोगों को पसंद नहीं आया, उन्होंने समर्थन
नहीं, लेकिन जो भी काम किया आप लोगों ने उनचास में उनचास दिनों में बड़ा बहादुरी वाला काम था, बहादुरी वाला काम, बहादुरी वाला काम।
अच्छा काम, बहादुरी वाला, ठीक है, बहादुरी वाला काम किया। चार सालों में भी हम अच्छा काम कर रहे हैं, चिकित्सा में, शिक्षा में, बिजली में, पानी में हम काम कर रहे हैं। यही modi जी की परेशानी है। तो वो कभी सीबीआई छोड़ देते हैं, कभी ईडी छोड़ देते हैं, कभी पुलिस छोड़ देते हैं, कभी कुछ कार्रवाई करते हैं, तो वो खैर उनका अपना काम है। मैं ये कह रहा था कि आज जो परिस्थितियाँ हैं, एक पार्टी ऐसी है सत्ता में जो देश के संविधान के लिए, लोकतंत्र के लिए, राज्यों की सरकारों के लिए, संघीय ढांचे के लिए गंभीर खतरा बन चुकी है। और इस सबसे अलग देश के अमन चैन के लिए, देश की गंगा जमुनी तहजीब के लिए ये सरकार खतरा बन चुकी है। तो इसलिए इसको हटाने के लिए हम लोगों ने ये प्रस्ताव रखा था कि अगर congress पार्टी दूसरे राज्यों में भी bjp को रोकना चाहती है, जैसे हरियाणा है, आज सारे सर्वे कह रहे हैं हरियाणा में bjp आ गए, अगर आ, सारी पार्टियाँ एकजुट होकर काम करें तो उनको सभी सीटों पे हराया जा सकता है, एक, एक गठबंधन बना के हराया जा सकता है। आ, पंजाब था, चंडीगढ़,
पंजाब में क्या स्थिति है सर? पंजाब में आपकी और congress की क्या स्थिति है? क्या कुछ बन सकता है?
नहीं, मुझे लगता है, मुझे लगता है कि उस दिशा में congress ने आ, कोई पहल ही नहीं की। अब जहाँ हमारे, जहाँ हमारे पास पंजाब में चार एमपी बीस एमएलए हैं, वहाँ congress एक सीट नहीं देना चाहती।
congress को काफी लॉस होना हो जाएगा।
चंडीगढ़ में जहाँ हमको लगभग डेढ़ लाख वोट मिले, वहाँ एक सीट नहीं देना चाहते।
हरियाणा में जहाँ उनके पास सिर्फ एक एमपी है, वहाँ भी एक सीट नहीं देना चाहते। गोवा में जहाँ वो जीरो है, जहाँ हमको छह दशमलव पांच परसेंट वोट मिला था, ठीक है, वहाँ बड़ी पार्टी congress है, वहाँ भी एक सीट नहीं देना चाहते। दिल्ली में जहाँ उनके पास जीरो एमपी जीरो एमएलए हैं, वहाँ हमसे तीन सीटें वो चाहते हैं। तो ये कौन सा समझौता है?
सर ये तो ना करने के मुझे लग रहा है तरीके हैं, ना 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 कहने के तरीके हैं।
ये तरीके हैं, ये तरीके हैं। और इसलिए मन में सवाल उठता है कि भाजपा को, ऐसी भाजपा को जो इस देश के अमन चैन और लोकतंत्र के लिए, संविधान के लिए खतरा बन चुकी है, ऐसी भाजपा को congress पार्टी क्यों दोबारा आने देना चाहती है?
नहीं, दोनों का साठगांठ तो नहीं ऊपरी लेवल पे हो गया कि मुझे आम आदमी पार्टी के साथ कोलेबोरेशन नहीं करना है,
उन लोगों से, उन लोगों से पूछिए, पता चल जाएगा।
तो वो तो बोलेंगे हाँ शंका है, शंका
शंका लोगों के मन में यही है, ये लोगों के मन में शंका है कि अंदरूनी कोई डील हो गई है दोनों की, क्योंकि आप देखिए उत्तर प्रदेश में जाके लड़ जा रहे हैं, बंगाल में जाके लड़ जा रहे हैं, केरल में जाके लड़ जा रहे हैं, आसाम में वो बदरुद्दीन अजमल की पार्टी उससे समझौता नहीं किया, दिल्ली में विपक्ष हमारा है मजबूत, हम सातों से यहाँ लड़ने के लिए तैयार हैं, यहाँ हम सातों सीटें इनकी कार्रवाइयों से, इनकी, इनकी कार्य पद्धति से, इनके फैसलों से ये शंका प्रबल हो रही है कि congress की इच्छा शक्ति ही मर गई है bjp को रोकने की।
शंका प्रबल होती जा रही है, कुछ डर गई है एकदम बैकफुट पे।
आप देखिए कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में जहाँ congress को ज्यादा मेहनत करनी चाहिए, गुजरात में जहाँ ज्यादा मेहनत करनी चाहिए, महाराष्ट्र में जहाँ उनकी संभाव-, संभावनाएँ अधिक हैं, बिहार में अधिक, वहाँ मेहनत नहीं कर रहे हैं। कहाँ घूम रहे हैं? यूपी में घूम रहे हैं। कहाँ घूम रहे हैं? केरल में घूम रहे हैं। तो ये, ये
अच्छा, हमारे हमारे चैनल के माध्यम से सर congress को गठबंधन करने के लिए एक अच्छा सा मैसेज दे ताकि हम लोग पहुंचाएँ अपने चैनल के माध्यम से, ताकि उनके दिल में और दिमाग में ये बात जरूर जाए।
नहीं, वो बच्चे नहीं हैं। आपको या हमको किसी को ये गलतफहमी नहीं होनी चाहिए कि congress पार्टी बच्चे हैं, वो सब समझते हैं और जानते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल,
तो अगर उनके पास ये समझदारी है कि हरियाणा और दिल्ली और चंडीगढ़ मिला के अभी भी 18 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को बुरी तरीके से हम लोग हरा सकते हैं, 17-18 सीटों का उनको नुकसान पहुँचा सकते हैं, तो निश्चित तौर पर उनको समझौते के लिए एक सार्थक कदम बढ़ाना चाहिए।
मतलब सार्थक कदम जो संजय सिंह जी कह रहे थे, आम आदमी पार्टी के जो बड़े लीडर हैं और सांसद भी हैं राज्यसभा से, उनका कहना है कि सार्थक कदम congress को उठाना पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों ने काफ़ी प्रयास किया गठबंधन के लिए, वो गठबंधन कहीं ना कहीं से कामयाब होता नहीं दिख रहा है। और एक मन में शंका भी प्रबल हो रही है कि क्या कहीं bjp और congress में कोई ऐसा समझौता तो नहीं हुआ, बैक टेबल या फिर अंधेरे में एक ऐसा समझौता है कि छोटी-छोटी पार्टियों को पूरी तरीके से नेस्तनाबूद करने के लिए। तो आप सभी दर्शकों ने सुना और देखा संजय सिंह जी को, जो आम आदमी पार्टी के सांसद हैं, राज्यसभा से सांसद हैं। उन्होंने मतलब बहुत कड़े रूप से बताया कि पाँच साल में modi सरकार ने क्या किया, क्या नहीं किया और क्या करना चाहिए। congress को भी एक तरह से समझाने की कोशिश की कि गठबंधन होना क्यों ज़रूरी है और कितना ज़रूरी है। खैर, अब ये सारी चीज़ें भविष्य में देखनी होगी कि congress आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन करती है या नहीं करती है।
कैमरामैन राहुल के साथ मैं चंदन झा, दिल्ली।